आज शेफ क्या बना रहे हो आज?
इस मौसम में आता है बहुत बेहतरीन कटहल। इस बेहतरीन कटहल का इस्तेमाल करके हम बनाएंगे आज kathal ke kofte, सब्जी नहीं कोफ्ते। चलिए शुरू करते हैं। आप सभी का स्वागत है बियॉन्ड रेसिपीज़ में। मैं हूं शेफ सुमित कपूर। शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो सबसे पहले मैंने 500 ग्राम यहाँ पे कटहल लिया है, ताज़ा बढ़िया कटहल। उसको मैं प्रेशर कुकर में डाल के दो से तीन विशल लगाऊंगा जब तक कि हमारा कटहल पक ना जाए। ध्यान दीजिएगा इसमें कोई बीज या कोई सख्त हिस्सा नहीं रहना चाहिए। अगर आपका कटहल सॉफ्ट होगा तो उसको मैश करने में आसानी होगी। हल्दी और नमक मैंने डाल दिया है, मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको तीन विशल लगाई थी दोस्तों अच्छे से इसको पकाने के लिए, ताकि ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो हमारा कटहल रेडी हो चुका है। अब इसे हम एक बाउल में जाके ट्रांसफ़र कर लेंगे इस तरह से, आप देखिए। तो कटहल को अच्छे से पकाना है और जितने भी इसके बीज होंगे ना उसको हमें निकालते जाना है, क्योंकि अगर ये बीज बीच में रह गए तो कोफ्ते बनाते वक्त ये मुंह में आएंगे और खाने का स्वाद ख़राब करेंगे। अच्छे से इसको मैश करेंगे। ये देखिए हमारा अच्छे से यहाँ पे कटहल मैश हो चुका है। इसमें मैं डाल दूंगा ये दो प्याज जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया था। आप चाहे तो इसमें प्याज के बगैर भी बना सकते हैं। थोड़ा सा इसमें मैंने बेसन डाला है, यानी कि ग्राम फ्लोर। इसको डालने से अच्छी सी बाइंडिंग आती है। और साथ में डाल दूंगा थोड़ा सा नमक। नमक कम डालेंगे क्योंकि बाद में ग्रेवी में भी जाएगा। थोड़ी सी इसमें डाल रहा हूँ कुटी लाल मिर्ची तीखेपन के लिए, थोड़ा सा गर्म मसाला मैंने डाला है। और थोड़ी सी इसमें हल्दी डालूंगा ताकि अच्छा सा कलर आ जाए हमारे इस कोफ्ते में। इसको हम अच्छे से यहाँ पे मिक्स करेंगे, अच्छे से मसल मसल के इसको मैश करेंगे ताकि जितने भी इसके रेशे हैं ना वो अच्छे से घुल जाएं और हमारे कोफ्ते एकदम सॉफ्ट बन के रेडी हों। इस तरह से आप देख सकते हैं, कोई भी बीज हो आपको निकालते चले जाना है। तो यहाँ पे हमारा जो बैटर था या मिक्सचर आप कह सकते हैं वो अब रेडी हो चुका है। इसकी हम छोटी-छोटी इस तरह से बॉल्स बना के इसके कोफ्ते तैयार कर लेंगे। कोफ्ते किस साइज़ के बनाने हैं ये आपकी अपनी चॉइस पे मैटर करता है। आप छोटे बड़े अपने अकॉर्डिंग इसको कर सकते हैं चेंज। तो यहाँ पे सारे के सारे गोल गोल कोफ्ते मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। इन कोफ्तों को हमने 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखना है, ये बहुत ज़रूरी है। एकदम से इसको गर्म तेल में नहीं डालना। तो इसको रेस्ट करने के लिए मैंने क्या किया था, इसको फ्रिज में रख दिया था ताकि ये सेट हो जाएं और उसके बाद इसको मैंने फ्राई किया था। तो कोफ्ते को फ्राई करने के लिए मैंने एक बड़े साइज़ की कढ़ाई का इस्तेमाल किया ताकि हमारे जो कोफ्ते हैं आपस में चिपके ना और एकदम अच्छे से फ्राई हो सकें और उसको पलटने में हमें आसानी हो। तो पहले कोफ्ते डालने के बाद इसको एक से दो मिनट आपको छेड़ना नहीं है, मीडियम आंच पे इसको सेकना है। तेज़ आंच पे सेकेंगे तो ये ऊपर से जल्दी से सिक जाएंगे लेकिन अंदर से बेसन कच्चा रह जाएगा। तो इसको मैंने अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम में बढ़िया ढंग से सेक लिया है और कोफ्ते हमारे बहुत अच्छे से सेक चुके हैं। मुझे ज़्यादा सिके हुए कोफ्ते पसंद हैं, बाकी आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा सेक सकते हैं। और इसको छलनी में निकाल के इसका जो एक्सेस ऑयल है वो निकाल के हम इसको अलग से एक थाल में रख देंगे। तो बचे हुए तेल में मैंने डाल दिया यहाँ पे थोड़ा सा ज़ीरा और साथ में डाल रहा हूँ इसमें थोड़ी सी यहाँ पे अजवाइन यानी कि कैरम सीड्स। इसमें मैं डाल रहा हूँ दो प्याज जिसको मैंने इस तरह से लच्छों में काट लिया है। आप चाहे तो प्याज को मोटा भी काट सकते हैं क्योंकि उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि बाद में हमने इस प्याज को फ्राई करने के बाद ठंडा होने पे मिक्सी में पेस्ट बना के इसको डालना है ग्रेवी में। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि मैंने इस प्याज को तलने के बाद मिक्सी में इसका पेस्ट बना लिया है और उसको मैं फिर से अब फ्राई कर रहा हूँ। इस तरह से क्या होगा, हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी, दानेदार बनेगी और खाने का स्वाद बढ़ जाता है। इसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रहा हूँ एक चम्मच भर के, इसको भी अब प्याज के साथ भून लेंगे। तो देखिए प्याज हमारा भुन गया है। एक टमाटर मैंने लिया था, इसको मैंने कद्दूकस कर लिया था, वो भी मैंने डाल दिया है।
इसको भी प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ टोमेटो प्यूरी। ये बाज़ार वाली टोमेटो प्यूरी है, इससे अच्छा कलर आता है और दिखने में भी हमारी ग्रेवी काफ़ी बढ़िया लगती है। तो आप चाहे तो घर में भी टोमेटो प्यूरी बना के डाल सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। टोमेटो प्यूरी ना हो तो इसमें आप एक्स्ट्रा एक टमाटर डाल दीजिए। तो हमारा प्याज टमाटर भून चुका है। इसमें डाल दूंगा एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च का, इससे अच्छा रंग आता है, तीखी कम रहती है। और डाल रहा हूँ इसमें एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, थोड़ी सी डाल रहा हूँ हल्दी यानी कि टर्मरिक, आधा छोटा चम्मच इसमें डाल रहा हूँ ये क्यूमिन सीड पाउडर और बचा हुआ नमक जो हमारा रह गया था ग्रेवी के लिए, इसको डाल देंगे। और फिर इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कुटी लाल मिर्च ताकि थोड़ा सा तीखापन रहे सब्ज़ी में। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई भी मसाला कच्चा ना रहे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारे मसाले ना अच्छे ढंग से भुन जाएँ। देखिए कितना अच्छे ढंग से हमारे मसाले भुन चुके हैं। अब इसको हम ढकेंगे और तीन से चार मिनट अच्छे से पकाएंगे। चलिए दोस्तों, हमारी ग्रेवी को पकते हुए चार पाँच मिनट हो चुके हैं। ढक्कन उठा के देखते हैं। तो देखते हैं इसको। ये देखिए कितना बढ़िया तेल ने किनारा छोड़ा है। आप देख सकते हैं कि हमारी ग्रेवी कितने अच्छे से पकी है। अब इस ग्रेवी को फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें डाल दूंगा कसूरी मेथी। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ग्रेवीज़ वाली रेसिपीज़ में कसूरी मेथी बहुत बढ़िया टेस्ट डालती है। और साथ में मैंने थोड़ा सा दही डाल दिया है। दही खट्टा नहीं होना चाहिए। अगर आपका दही खट्टा है तो आप अवॉइड कीजिएगा। इसमें आप थोड़ी सी क्रीम भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाला है ताकि हमारी ग्रेवी एडजस्ट हो, क्योंकि kofte पानी को सोखते हैं, इसीलिए हमने थोड़ा पानी ज़्यादा डाला है। तो बस ग्रेवी को तीन से चार मिनट आपको अच्छे से पकाना है ताकि उसका कच्चापन दूर हो जाए। ध्यान दीजिएगा, kofte डालने के बाद इसको हम ज़्यादा नहीं पका पाएंगे। ग्रेवी हमारी काफ़ी अच्छे ढंग से पक चुकी है।
तो अब हमारी ग्रेवी पक जाने के बाद इसमें हम अपने तैयार किए हुए कोफ्तों को डाल देंगे। ध्यान दीजिएगा, कोफ्तों को आराम से डालिएगा वरना वो टूट सकते हैं।
तो kofte डाल के इसको हमने दो से तीन मिनट पकाना है, ज़्यादा नहीं कुक करना।
और अब ग्रेवी को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें मैं डाल रहा हूँ थोड़ा सा किचन किंग मसाला, या आप सब्जी मसाला, गरम मसाला भी डाल सकते हैं। रेडी हो चुकी है रेसिपी। कैसी लगी कमेंट्स में बताइएगा, अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा।